हेलो बच्चों, स्वागत है आप सभी का RVeduTube क्लास में। तो आज ये जो क्वेश्चन लेकर के आया हूँ क्लास नाइन्थ की मैथ की बुक से लिया गया है। ये क्वेश्चन एक्सरसाइज 4.1 का क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है। इस क्वेश्चन को हम देखेंगे। क्वेश्चन है बहुत ही आसान, आप बस ध्यान से देखिए, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है the cost of a notebook is twice. ध्यान देना यहाँ पे क्या बोला है, ट्वाइस, है ना। आप तब तक बताओ कि ट्वाइस का मतलब क्या होता है। जब तक मैं इस क्वेश्चन को पढ़ रहा हूँ कमेंट बॉक्स में बताओ। बहुत लोगों को तो यही नहीं पता होगा कि ट्वाइस का मतलब क्या होता है। The cost of a pen मतलब जो नोटबुक की कीमत है। देखो नोटबुक का मतलब होता है कॉपी और पेन का मतलब होता है कलम, यानी कि नोटबुक को जो कीमत है वो पेन का दो गुना है। मान लीजिए कि जैसे पेन दस रुपये का है तो नोटबुक बीस रुपये का होगा, टू टेन जा ट्वेंटी, मतलब टू से मल्टीप्लाई करेंगे। Write a linear equation in two variables represent this statement. हमें कुछ नहीं करना है, इसको सॉल्व नहीं करना है, सिर्फ इसका इक्वेशन बना के लिखना है, ठीक है। क्या बना के लिखना है, इसका इक्वेशन क्या होगा वो लिखना है बस, और कुछ नहीं। तो यहाँ पर मैं सबसे पहले बता दूं कि ट्वाइस का मतलब क्या होता है। देखो ट्वाइस का मतलब ये होता है कि टू टाइम्स, टू टाइम्स, यानी कि टू से मल्टीप्लाई करा देना है जिसके बारे में बोला है। तो अभी ये बोला है कि जो नोटबुक की कीमत है वो पेन का ट्वाइस है, मतलब पेन में टू से इंटू करा देना है, ठीक है। लेकिन अभी क्या है कि क्वेश्चन में हमें कुछ करना है ना, जैसे लेट करना पड़ेगा x किसे कहते हैं, y किसे कहते हैं। X y में इसलिए लेट करना पड़ेगा क्योंकि यहाँ पे बोला है कि टू वेरिएबल में लिखो। किसमें लिखो, टू वेरिएबल में। तो वैसे तो जो टू वेरिएबल होता है वो होता है a x plus b y plus c is equal to zero. ये हमारा क्या होता है, फार्मूला होता है या फिर स्टैंडर्ड फॉर्म होता है linear equation in two variable का, जिसमें एक वेरिएबल x है और एक वेरिएबल y है। यानी कि जब ये बोला है कि टू वेरिएबल के फॉर्म में लिखना है तो x y जैसा कुछ आना चाहिए, ठीक है। चलो फिर आगे क्वेश्चन जब पढ़ोगे तो उसमें एक हिंट दिया गया है कि नोटबुक का जो प्राइस है उसको x लेट करो। क्या चीज, पेन का जो प्राइस है उसको y लेट करो। तो चलो फिर लेट कर लेते हैं। Solution, let the cost of notebook is x R S and the cost of pen Is Y R S then according to condition, यानी कि क्वेश्चन ने जो कंडीशन कहा है उसके अकॉर्डिंग क्या होगा। देखो हमने क्या किया यहाँ पर, let the cost of notebook is x R S, माने कि जो कॉपी की कीमत है वो एक्स रुपीज है, and the cost of a pen is Y R S, और जो कलम की कीमत है वो कितनी है, वाई आर एस है। तो then according to condition, condition ने क्या कहा है, देखो कंडीशन ने कहा है cost of notebook, a notebook है ना, cost of a notebook is equal to twice of the cost of pen. ठीक है, कास्ट का मतलब होता है रुपया, कॉस्ट है ना। तो यहाँ पर मान लिया कि हमने यहाँ पे माना है कि जो नोटबुक की कास्ट है वो एक्स रुपीज है, तो यहाँ पर एक्स हो जाएगा। ट्वाइस का मतलब होता है two into cost of pen को हमने वाई लेट किया है, तो ये क्या बनेगा, x is equal to two Y. Equation कैसी बनेगी, x is equal to two Y बनेगी। तो यहाँ पर फर्दर क्या करना होता है, देखो मैंने अभी थोड़ी देर पहले आपको बताया है कि इक्वेशन इस फॉर्म में होनी चाहिए, A x plus B Y plus C is equal to zero. नहीं, जितने भी टर्म है वो लेफ्ट साइड में होने चाहिए और जीरो राइट साइड में होना चाहिए। तो इस केस में क्या करेंगे, इसको हम इधर लेकर के आएंगे। तो अभी ध्यान से देखना, ये प्लस साइन के साथ है, किस साइन के साथ है, प्लस साइन के साथ, तो इधर आ जाएगा माइनस साइन के साथ, इज इक्वल टू जीरो। तो फाइनली ये हमारा इक्वेशन बनेगा। क्या बनेगा, फाइनली हमारा इक्वेशन बनेगा। यही हमारा क्या होगा, आंसर होगा। इसके आगे हमें कुछ भी करने की जरूरत नहीं है, इसका सोल्यूशन फाइंड करने की जरूरत नहीं है। अगर आप इसका सोल्यूशन फाइंड कर देते हो तो उससे कोई भी लाभ नहीं होगा, आपको इसका मार्क्स नहीं मिलेगा। ठीक है, अगर क्वेश्चन में बोला है कि रिप्रेजेंट द statement तो या फिर फॉर्म द इक्वेशन, तो आपको बस यहीं तक करना होता है, इसके आगे नहीं करना होता है। तो उम्मीद करता हूं कि इस वीडियो में आपको कुछ सीखने को मिला होगा। अगर ये वीडियो जरा भी हेल्पफुल लगा है, पसंद आया है, तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें, साथ ही साथ सब्सक्राइब किए बिना ना जाएं। ठीक है, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू क्लास।